Hello everyone, once again welcome back to my channel. Friends, सबसे पहले आप सभी को मकर संक्रांति की शुभकामनाएं मेरी तरफ से। तो आज की video में मैं आपके साथ share kar rahi hun ऐसे फ्लावर प्लांट्स हैं जिन्हें हमें बार-बार ख़रीदने की ज़रूरत नहीं होती है। बस एक बार अगर हम इन प्लांटों को परचेस करके अपने गार्डन में लगाते हैं तो ये प्लांट कई सालों तक हमारे गार्डन में वैसे का वैसे ही रहता है और इनकी कटिंग से हम ढेरों सारे प्लांट इनके सीजन में भी बना सकते हैं। तो video शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो सबसे पहला जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये है डेंथस। डेंथस का जो ये प्लांट आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये दो साल से मेरे पास है और winter season में ही मैं इस प्लांट को परचेस करके लाई थी, क्योंकि इसी टाइम विंटर के टाइम हमें नर्सरी में ये प्लांट बहुत ही कम प्राइस के मिल जाते हैं। फिफ्टीन टू ट्वेंटी रुपीज़ का ये प्लांट लेके तो आते हैं, लेकिन कई सालों तक हम अपने गार्डन में आराम से सेव करके रख सकते हैं। तो ऐसे प्लांट को हमारे गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए जो परमानेंट के साथ साथ बहुत ही कम केयर के बहुत ही सालों तक हमारे गार्डन में रहता है। और इन परमानेंट प्लांटों के साथ और एक बेनिफिट है कि मार्च लास्ट में इनकी सीड हम तैयार कर सकते हैं। जब इनके फ्लावर को हम नहीं तोड़ेंगे तो ये प्लांट सीड तैयार कर देता है और अप्रैल फर्स्ट तक इनकी सीड को कलेक्ट करके हम नेक्स्ट सीजन के लिए भी रख सकते हैं। एक तो प्लांट भी रहता है और ऊपर से इनके सीड भी हमें फ्री में मिल जाते हैं घर में, तो इसे ज़रूर ऐड कीजिए। नेक्स्ट जो प्लांट है फ्रेंड्स, इसे इम्पेशन या चाइनीज़ बल्सम कहते हैं। ये प्लांट एक परमानेंट फ्लावर प्लांट है, लेकिन winter season में ही हमें ये प्लांट नर्सरी में दिखने को मिल जाता है कई सारे कलरों के साथ, ओनली फिफ्टीन या ट्वेंटी रुपीज़ में। तो ऐसे प्लांटों को हमें ज़रूर ऐड करना चाहिए होता है जो परमानेंट होने के साथ साथ एक बार परचेस करते हैं और कई सालों तक ये प्लांट हमारे गार्डन में रहता है और इनके सीजन में इनकी ग्रोइंग टाइम होती है और इनको कटिंग से हम बहुत सारे प्लांट भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे ये सामने आप जितने भी प्लांट देख रहे हैं फ्रेंड्स, मैंने कम से कम तीन से चार साल पहले एक ही प्लांट परचेस करके लाई थी और उसी प्लांट की कटिंग कर कर के या कहीं से भी मांग के लेके थोड़ी छोटी-छोटी सी कटिंग को ग्रो भी किया है और इतने ढेरों सारे प्लांट भी तैयार किया है। तो ऐसे परमानेंट और सस्ते रेट में मिलने वाले प्लांट को winter season में आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। और ये जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये शेड लविंग प्लांट भी है, ज़्यादा धूप की इस प्लांट को ज़रूरत नहीं होती है। तो ऐसे परमानेंट और शेड लिविंग प्लांट और कम केयर में चलने वाले प्लांट को ज़रूर इस टाइम आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए और कई सालों तक इन प्लांट को अपने गार्डन में ठहर के रख दीजिए।
नेक्स्ट जो बहुत ही खूबसूरत से जिनके फ्लावर्स होते हैं, इनको गुलदावदी कहते हैं। गुलदावदी भी एक permanent plant है। विंटर में इनमें फ्लावरिंग तो होती है और बाकी टाइमों में ये प्लांट बहुत ही सुंदर सा एवरग्रीन देने वाला प्लांट होता है। और इस प्लांट को अगर आपने एक बार किसी सॉइल में लगा दिया फ्रेंड्स, अगर ये प्लांट समर सीजन में सूख भी जा रहे हैं तो भी ये प्लांट रेनी सीजन में उसी सॉइल में से ढेरों सारे प्लांट तैयार कर देता है और फ्री में आपके गार्डन में फिर से ये प्लांट तैयार हो जाता है। तो ऐसे प्लांट को आप winter season में नर्सरी से ज़रूर परचेस कीजिए, क्योंकि इस टाइम इनके ढेरों सारे कलर आपको देखने को मिल जाएंगे। जितने कलर आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही कम प्राइस का ओनली फिफ्टीन टू आपको ट्वेंटी रुपीज़ में या थर्टी रुपीज़ में इनके देसी और हाइब्रिड दोनों वैरायटी के इनके प्लांट आपको मिल जाते हैं। तो उनको ऐड करके आप कई सालों तक अपने गार्डन में फ्री में मल्टीप्लाई कर भी सकते हैं इन प्लांटों को। नेक्स्ट जो सीड लविंग और एक परमानेंट फ्लावर प्लांट है, इसे बिगोनिया कहते हैं। बिगोनिया मुझे बहुत ही पसंद है क्योंकि इन प्लांटों को ज़्यादा धूप की, केयर की और फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है और ओनली winter season में ही हमें ये प्लांट नर्सरी में देखने को मिलता है। और इस टाइम अगर हम इन प्लांटों को परचेज़ करके अपने गार्डन में लगा के रखेंगे फ्रेंड्स, तो रेनी सीजन में और इस टाइम इन प्लांटों को कटिंग से हम ढेरों सारे प्लांट भी फ्री में तैयार कर सकते हैं। और इन दिनों नर्सरी में आपको ये plant fifty to hundred rupees के बीच में कई सारे कलरों में ये प्लांट हमें मिल जाते हैं। तो video में जितनी भी प्लांट मैं आपके साथ share kar rahi hun friends, इनको इस टाइम ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। नेक्स्ट जो बहुत ही खूबसूरत सा एक आर्टिफिशियल लुक देने वाला प्लांट है, इसे एंथोरियम कहते हैं। शेड लविंग प्लांट है, विंटर में भी आप घर के अंदर इस प्लांट को रख सकते हैं। इन प्लांटों को अच्छी तरह ग्रोथ के लिए ओनली रोशनी की ज़रूरत होती है, ज़्यादा पानी, फर्टिलाइज़र की और धूप की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। और इसी टाइम हम इन प्लांटों को नर्सरी से अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इस प्लांट की जो प्राइस होती है फ्रेंड्स, टू हंड्रेड या फोर हंड्रेड से स्टार्टिंग होते हैं ये प्लांट। लेकिन एक ही बार आप इस प्लांट को ऐड करेंगे तो इनके बहुत सारे बेबी प्लांट इस टाइम ग्रो भी होते हैं, उनको डिवाइड करके भी आप एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट भी तैयार कर सकते हैं। और permanent plant है, एक बार ऐड कीजिए, कई सालों तक आपके गार्डन में ये प्लांट रहता है। नेक्स्ट जो बहुत ही हार्डी प्लांट है फ्रेंड्स, कम केयर में, कम देखभाल में, कई कई महीनों तक बिना पानी के भी चलने वाला ये फ्लावर प्लांट है। और इनमें से कुछ वैरायटी के फ्रेंड्स वो परमानेंट फ्लावर्स होते हैं जो पूरे साल भर ये प्लांट फ्लावरिंग करता है। और कटिंग के थ्रू और इस टाइम नर्सरी से इस प्लांट को आप लाके अपने गार्डन में लगा सकते हैं। और इनकी कटिंग भी बहुत ही जल्दी से ग्रो हो जाता है फ्रेंड्स। इस टाइम इनकी ग्रोइंग टाइम भी होती है, तो आप इन प्लांटों को ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए।
नेक्स्ट जो बहुत ही खूबसूरत से एक permanent plant है मेरे गार्डन का, इसे जरीनियम कहते हैं। और जरीनियम को इसी टाइम आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इन दिनों नर्सरी में इनकी बहुत सुंदर सुंदर कलर हमें प्लांट देखने को मिल जाते हैं और 80 टू हंड्रेड रुपीज़ के बीच में इनके प्लांट्स होते हैं। और इस टाइम अगर हम इन प्लांटों को ऐड करेंगे तो कटिंग से भी ढेरों सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। और एक खासियत है फ्रेंड्स, जितने भी प्लांट मैं share कर रही हूँ इनकी कटिंग आराम से लग भी जाती है और जो छोटे से प्लांट होते हैं हमारी कटिंग, उनमें फ्लावर भी दिखने को मिल जाते हैं। और इन प्लांटों की केयर भी बहुत ही कम होती है, तो जरेनियम को ज़रूर ऐड कीजिए। इनके फ्लावर से एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, वंच में इनके फ्लावर से खिलते हैं और कई कई महीनों तक ऐसे ही खिले रहते हैं। तो ऐसे खूबसूरत प्लांटों को मिस बिल्कुल भी मत कीजिए। इस टाइम आप इन प्लांटों की कटिंग कहीं से मिल रहा है या प्लांट नहीं है तो आप नर्सरी से लाके अभी आप अपने गार्डन में इसे ऐड कीजिए। नेक्स्ट जो बहुत ही खूबसूरत है और एक परमानेंट फ्लावर प्लांट है जिसे क्लैंचो कहते हैं। और क्लैंचो भी फ्रेंड्स एक ही बार आप अपने गार्डन में ऐड करते हैं और कई सालों तक आप इसी प्लांट से मल्टीप्लाई कर करके एक प्लांट से अनगिनत प्लांट तैयार कर सकते हैं। और एक अच्छी बात है, इसी टाइम आपको ये प्लांट नर्सरी में कई सारे रंगों के साथ ये plant only thirty to fifty rupees के मिल जाते हैं। और अभी अगर आप इस प्लांट को ऐड करेंगे फ्रेंड्स तो कई सालों तक आप अपने गार्डन में इन प्लांटों को देख सकते हैं। तो जल्दी आप इन प्लांटों को ज़रूर ऐड कीजिए जो प्लांट्स मैं आपके साथ share कर रही हूँ। और लास्ट में एक जो ये प्लांट है फ्रेंड्स, इसे पॉइंटसेटिया कहते हैं। पॉइंटसेटिया विंटर में बहुत ही खूबसूरत दिखता है और ये एक permanent plant भी है। पूरे साल भर हमारे गार्डन में ये प्लांट रहता है, लेकिन इनके ऊपर की लीव्स और फ्लावर से इसी टाइम दिखाई देता है। और नर्सरी से ये प्लांट हमें फोर हंड्रेड रुपीज़ का मिल जाता है और इसी टाइम हम इन प्लांट को ऐड कर सकते हैं। और ऐड करने के बाद भी कटिंग से भी इस प्लांट को इसी टाइम हम मल्टीप्लाई के अनगिनत प्लांट इसी मंथ भी तैयार कर सकते हैं। तो ये थे कुछ प्लांट फ्रेंड्स जिनको बार बार हमें ख़रीदने की ज़रूरत नहीं होती है। एक बार हम इन प्लांटों को गार्डन में ऐड करते हैं और कई कई सालों तक ये प्लांट हमारे गार्डन में ठहर जाता है। तो video कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल पे अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो नेक्स्ट video में मिलते हैं फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार, bye, happy gardening, take care friends.